हेलो एवरीवन, आज carboxylic acid में डाई carboxylic acid के बारे में अध्ययन करेंगे। डाई carboxylic acid में ओम सग्गा, ओ का मतलब ऑक्जेलिक, एम का मतलब मेलोनिक, एस का मतलब सक्सिनिक, जी का मतलब ग्लूटारिक और ए का मतलब एडिपिक। ऑक्जेलिक में दो कार्बन है, मेलोनिक में थ्री, सक्सिनिक में फोर, ग्लूटारिक में फाइव, एडिपिक में सिक्स। इसका मतलब ये कह सकते हैं कि दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन और ये कौन सा है, छह कार्बन। बट उसके बाद में पीमेलिक, पीमेलिक जब सी एच टू कितने हो, फाइव हो, सी एच टू सिक्स हो तो सुबेरिक और सी एच टू सेवन हो तो एजिलिक एसिड होता है। इसका मतलब कि अपन ऑक्जेलिक को छोड़ दें तो सब में सी एच टू ग्रुप है वो प्रेजेंट है। मेलोनिक में कितना है, एक, सक्सिनिक में दो, ग्लूटारिक में तीन, एडिपिक में कितने हैं चार, और पिमेलिक में पाँच, सुबेरिक में छः और एजिलिक में सात। तो यहाँ से इनके जनरल नाम हैं वो ज़्यादा पूछे जाते हैं। आईयूपीएसी नेम की बात करें, ethane dioic acid, propane dioic acid, butane dioic acid, pentane, hexane, heptane, octane, nonane dioic acid. अब है आगे अनसेचुरेटेड। अनसेचुरेशन वाला कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड। यदि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड हो और वो सिस पोजीशन में हो, इसका मतलब दोनों कार्बोक्सिलिक या सेम ग्रुप डबल बॉन्ड के एक ही साइड में हो, same group hydrogen double bond के लेफ्ट हैंड साइड में, सेम दो ग्रुप कार्बोक्सिलिक डबल बॉन्ड के राइट हैंड साइड में। यदि सिस हो तो उसे मेलेइक कहते हैं और यदि ट्रांस हो तो उसे फ्यूमेरिक एसिड कहते हैं।
यदि बेंजीन की ऑर्थो पोजीशन पर दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़े हों थैलिक, पैरा पोजीशन पर जुड़े हों टर्थेलिक और मेटा पोजीशन पर जुड़े हुए हों तो उसे कहते हैं आइसोथैलिक एसिड। याद रखना, क्या कहते हैं? Isophthalic acid. अब इन carboxylic acid के सिंथेसिस के बारे में अध्ययन करते हैं। सिंथेसिस में पहला है CH2OH और CH2OH, उसका पार्शियली ऑक्सीडेशन किया, क्या बनता है? एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड का फिर से ऑक्सीडेशन करें तो क्या बनता है? एसिड। अब ये है कि यदि एल्कोहल जैसे CH2OH, CH2OH, इसका ऑक्सीडेशन करेंगे तो क्या बनेगा? ग्लाइऑक्सेल, क्योंकि ये एथिलीन ग्लाइकोल ही तो है। ग्लाइकोल से ग्लाइऑक्सेल, और ग्लाइऑक्सेल का फिर से ऑक्सीडेशन करें तो क्या बनता है? ऑक्जेलिक एसिड। देखो ग्लाइकोल, ग्लाइऑक्सेल, ऑक्जेलिक एसिड। इसका मतलब ये दो कार्बन, इसका मतलब पूछे कि ऑक्जेलिक एसिड का सिंथेसिस है वो किससे कीजिए? एथिलीन ग्लाइकोल से। तो एथिलीन ग्लाइकोल किस में कन्वर्ट होगा? ग्लाइऑक्सेल में। ग्लाइऑक्सेल किस में कन्वर्ट होगा? ऑक्जेलिक एसिड में। इसी तरह यदि अपन इस एन की जगह मैं वन रख दूं, वन रख दूं तो क्या होगा? ये रहा वन। इसका ऑक्सीडेशन आपको पता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की प्रेजेंस में वन डिग्री एल्कोहल किसमें कन्वर्ट कर होता है? एसिड में। वन डिग्री एल्कोहल किसमें है? एसिड में। तो क्या प्रोडक्ट बन गया? Malonic acid. यदि इस एन की जगह दो रख दूं तो क्या बन जाएगा? इस एन की जगह दो रख दूं तो क्या बन जाएगा बोलो? Succinic acid. थ्री रख दूं तो क्या बन जाएगा? ग्लूटारिक एसिड। फोर रख दूं एडिपिक एसिड। फाइव रख दूं पिमेलिक। सिक्स रख दूं सुबेरिक। सेवन रख दूं एजिलिक। इसका मतलब ये मेथड अपना बेस्ट है कि अपन को केवल एन की जगह वैल्यू रखनी है। एक एक्सेप्शनल कौन सा है अपना? ऑक्जेलिक का। ऑक्जेलिक में अपन किससे शुरू करेंगे? एथिलीन ग्लाइकोल से। नेक्स्ट मेथड, ध्यान से सुनना, यहाँ मैं जो NaCN की रिएक्शन करा रहा हूँ, क्योंकि मुझे क्वेश्चन क्या मिला कि इस एल्किल हैलाइड से मुझे क्या चाहिए, डाई carboxylic acid चाहिए, बट इस जो एल्किल हैलाइड है अपना, इसमें मान लो एन की जगह मैंने रख दिया टू, तो एन की जगह मैंने टू रख दिया, टू रख दिया, इधर भी कितना रख दिया टू, टू रखने के बाद में C H two, C H two, C H two, C H two, फिर तो यहाँ बी आर है, जबकि यहाँ कौन है, कार्बोक्सिल। इसका मतलब कितने कार्बन इंक्रीज हो गए, दो। तो ये है कि जब भी एल्किल हैलाइड के साथ अपन NaCN, KCN की रिएक्शन करवाएँ तो अपना एक कार्बन इंक्रीज हो जाता है। इसलिए एक कार्बन इंक्रीज करने के लिए एल्किल हैलाइड की रिएक्शन KCN से करवा सकते हैं। याद रखना ये चीज बहुत बेस्ट मेथड है ये। जैसे मैंने ये एग्जांपल लिया, इसमें मैंने कह दिया एथिलीन ब्रोमाइड से या एथिलीन डाइब्रोमाइड से सक्सिनिक एसिड बनाइए, तो इसमें कितने कार्बन हैं, दो। मुझे कितने कार्बन का प्रोडक्ट चाहिए, चार कार्बन का। तो बताओ मुझे कितने कार्बन इंक्रीज करने हैं, दो। तो बी आर की जगह मैंने क्या रख दिया, सी एन, बी आर की जगह सी एन। इसका मतलब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। साइनाइड का मैंने आपको बता दिया काफी दफा कि जब भी कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस, पार्शियली से एमाइड, कंप्लीट से एसिड बनता है, कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करवा दिया, क्या बना, सक्सिनिक एसिड। इसलिए ये है, यहाँ एन की जगह वन रख सकता हूँ, टू रख सकता हूँ, थ्री रख सकता हूँ, फोर रख सकता हूँ। मेथड क्या, बी आर को हटाना है, सी एन लगाना है, कार्बन एटम इंक्रीज, साइनाइड का कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस कराएँगे एसिडिक मीडियम में तो क्या बनेगा, एसिड। नेक्स्ट, अब है कि बेंजीन से डायरेक्ट कार्बन अटैच हो और उस पर हाइड्रोजन हो, उसके reaction strong oxidising agent K M N O four, K O H, K two C R two O seven, उनके साथ रिएक्शन करवाएँ तो ये जो एल्किल ग्रुप है वो कार्बोक्सिलेट में चेंज हो जाता है, क्योंकि रिएक्शन कौन से मीडियम में है, बेसिक। जब भी इस सॉल्ट को वाटर से अपन क्विंच करते हैं तो अपन का थैलिक एसिड बनता है।
इसका मतलब थैलिक एसिड का सिंथेसिस है किससे, ऑर्थोजाइलिन से पूछे तो ये मेथड है K M N O four K O H, दूसरा फिर उससे सॉल्ट बनेगा तो उसका क्या करवा देंगे, हाइड्रोलाइसिस। इसी तरह अपन को मेटाजाइलिन से आइसोथैलिक एसिड बनाना हो तो वही के एम एन ओ फोर। यदि अपन को पैराजाइलिन से टर्थेलिक एसिड बनाना हो तो अपन का के एम एन ओ फोर से क्या करवा देंगे, ऑक्सीडेशन। एल्किल ग्रुप, और वह एल्किल ग्रुप जिसे बेंजीन से डायरेक्ट जुड़े हुए कार्बन पर हाइड्रोजन हो, वह पूरा एल्किल ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कार्बोक्सिलिक। ध्यान रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट मेथड, नेक्स्ट में ये है कि अपन को कीटोन से डाई carboxylic acid बनाना है। तो अपन ने पोपाप रूल पढ़ा था एल्डिहाइड और कीटोन में। पोपाप रूल में कीटोन से अपन को एसिड बनाना हो तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के एम एन ओ फोर है, K two C R two O seven है, कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री है, उनकी प्रेजेंस में यदि अपन ऑक्सीडेशन करें तो रूल बताया था कि कार्बोनिल की ओर क्या लगा दो, ओ एच, और जो कार्बोनिल कार्बन के अल्फा कार्बन है उस पर प्रेजेंट सी एच टू को किसमें कन्वर्ट कर दो, कार्बोक्सिलिक में। फिर से सुन ले, कार्बोनिल की ओर क्या लगाओगे, ओ एच, कार्बोनिल के अल्फा कार्बन पर कौन है, सी एच टू, इस सी एच टू को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, कार्बोक्सिलिक में, और क्या बन जाएगा, एडीपिक। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि साइक्लोहेक्सेनोन से एडीपिक एसिड का सिंथेसिस कीजिए, तो वन स्टेप प्रोसेस है, कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री या के एम एन ओ फोर या के टू सी एन। परंतु कई बार ये दे देता है कि साइक्लोहेक्सेनोन से बनाइए एडीपिक एसिड, तो अब साइक्लोहेक्सेनोन की स्ट्रक्चर भी आनी चाहिए, एडीपिक एसिड की स्ट्रक्चर का पता होना चाहिए, तब भी इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो इसका मतलब आप लिख लिख करके इन स्ट्रक्चर को ध्यान में रखें। नेक्स्ट है, तो मुझे देखो इससे मेलोनिक एसिड बनाना है, दो कार्बन है और एक कार्बन और है, बताओ एक कार्बन इंक्रीज करने के लिए क्या कौन सा मेथड है, एल्किल हैलाइड ये किससे रिएक्शन, के C N N A C N, C N का साइनाइड का कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करोगे तो क्या बनेगा, एसिड।
अब जरूरी नहीं है यही करो, सी एल की जगह क्या कर दो, ओ एच कर दो। ओ एच का ऑक्सीडेशन करोगे तो बताओ क्या बनेगा, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड के बाद में एसिड। तो इस तरह बहुत सारे मेथड इस तरह के हैं जिनको आप कर सकते हो। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, मेलेइक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड बनाइए या सॉरी मेलेइक एसिड से सक्सिनिक एसिड बनाइए। तो मेलेइक एसिड ये रहा, इससे क्या बनाना है, सक्सिनिक। तो स्ट्रक्चर आए तो बताओ कर, किया क्या, सक्सिनिक में मेलेइक में अंतर क्या है, यहाँ कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, यहाँ C H two C H two है मिथिलीन, इसका मतलब इसका रिडक्शन किया गया है। और डबल बॉन्ड का रिडक्शन है जनरली मेटेलिक हाइड्रोजिनेशन है, वो बेस्ट मेथड है, निकल या प्लेटिनम या पैलेडियम एच टू। अभी एक चीज है कि कार्बन एटम को इंक्रीज करने के लिए एक मेथड और है, वो क्या है, पहले कार्बन और हेलोजन के बीच में मेटल का इंसर्शन कर दिया। देखो C H two M G B R, C H two M G R, कैसे हुआ, अपन ने पढ़ा था आर एक्स प्लस रिएक्शन किसकी, एम जी। एम जी ने कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट किए, दो इलेक्ट्रॉन, और ये दो इलेक्ट्रॉन है कौन एक्सेप्ट कर लेगा, R positive plus X negative. ये आर पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा रेडिकल, एक इलेक्ट्रॉन और एक्सेप्ट करते ही आर पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, negative. R negative, X negative और एम जी पर बताओ कौन सा चार्ज है, टू पॉजिटिव, क्या बन जाएगा आर एम जी एक्स। तो बताओ C H two M G B R. अब अपन को कार्बन एटम इंक्रीज करना है, ये है सी एच टू, ये C H two behave as a nucleophile, और सी ओ टू है वो कौन सी रिएक्शन देता है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो सी ओ टू है या कह दे आपको ड्राई आइस, ये है सी ओ टू, तो ध्यान से सुनना, सी ओ टू है ये C double bond O C double bond O, ये एक न्यूक्लियोफाइल है, इसने यहाँ अटैक किया और ये पाई इलेक्ट्रॉन इधर। ओ पर कौन सा चार्ज आया, नेगेटिव, एम जी एक्स पर कौन सा चार्ज आया, पॉजिटिव। तो देख लो C double bond O C double bond O O M G X O M G X, इसी तरह ये हो जाएगा। फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करें, क्या बने, आपको बताया हुआ है कि इस ओ पर नेगेटिव, एम जी पर कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव, तो ओ की ओर क्या जोड़ देंगे, एच पॉजिटिव, और पॉजिटिव है वहाँ क्या जोड़ देंगे, ओ एच नेगेटिव। तो देखो M G B R O H, M G B R O H, और यहाँ एच जोड़ ही दिया। तो बताओ एथिलीन ब्रोमाइड से क्या बन गया, सक्सिनिक एसिड।
इसका मतलब ये हो गया कि कार्बन एटम इंक्रीज करने हो तो KCN की रिएक्शन या NaCN की, या पहले एल्किल हैलाइड को ग्रिग्नार रिएजेंट में कन्वर्ट कर लो, फिर ड्राई आइस के साथ रिएक्शन करवा दो, फिर उसका हाइड्रोलाइसिस कर दो। ये सबसे बेस्ट मेथड है। या आपको एल्कोहल दे दिया, उससे एसिड पूछ रहा है तो एल्कोहल का ऑक्सीडेशन पहले एल्डिहाइड फिर कीटोन, ओ सॉरी एल्डिहाइड में और फिर एसिड में। इसलिए ये जो मेथड दिए गए हैं इनको आप बार-बार प्रैक्टिस करोगे तो ये आपके समझ में आ जाएंगे। आगे है from halogenated ester Wislizenus reaction. ये रिएक्शन वही रिएक्शन है जो एक टाइप की कौन सी रिएक्शन होती है, वुर्ट्ज़ रिएक्शन है क्या? तो देखो यहां एल्किल हैलाइड है, ये अब देखना ध्यान से, यहां होमोलाइटिक फिशन होगा बी आर रेडिकल और सी एच टू रेडिकल, यहां बी आर रेडिकल और सी एच टू रेडिकल, ये रेडिकल और ये रेडिकल आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। जुड़ जाएंगे तो चेक कर लो यही बना गया। एस्टर का हाइड्रोलाइसिस करोगे आपको पता है कार्बोनिल की ओर ओ एच, इधर एच, एसिड बन गया। तो बताओ क्या बना दिया, एडीपी के एसिड। अब अपन को ये चीज है, एक चीज और ध्यान रखें, मतलब प्रोडक्ट से रिएक्टेंट को देखो पहले। अपना ये है एसिड की जगह क्या है, ester, C H two C H two C H two C H two, half हो गया, और क्या है, बी आर। इसका मतलब एल्किल हैलाइड है उसकी सिल्वर के साथ है, जिंक के साथ है, मैग्नीशियम के साथ है, जब भी रिएक्शन करेंगे होमोलाइटिक फिशन होगा, रेडिकल मैकेनिज्म होगी, या इंटरमीडिएट क्या बनेगा, रेडिकल बनेगा। वो रेडिकल आपस में डाइमराइज हो जाएंगे और क्या कार्बन एटम क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। इसके मतलब दो मोल ले लिए, तीन और तीन कितने हो गए, छः। तो इसलिए ये चीज उल्टी भी आनी चाहिए, एस्टर एसिड, एस्टर एसिड, ठीक है, इसका मतलब एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हुआ है। C H two C H two C H two C, इसका मतलब ये C H two C H two है, इस सी एच टू और इस C H two B R जुड़ा हुआ है, उसकी सिल्वर से रिएक्शन हुई है, रेडिकल बना है, ये रेडिकल और ये रेडिकल आपस में जुड़ गए। इस तरह इस चीज को सीखना है। आगे है Crum Brown Walker electrolytic method. ये मेथड एक तरह से कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस की तरह है। ये जो मेथड है वो इवन नंबर कार्बन पर ही अप्लाई है। इसका मतलब अपन को कितने कार्बन का प्रोडक्ट है, चार का या छह कार्बन हो गया, या एट कार्बन का पूछे। यदि सेवन का पूछे तो ये मेथड है वो अप्लाई नहीं होगा। है क्या? इस मेथड में रिएक्टेंट के रूप में एस्टर का कार्बोक्सिलेट सॉल्ट होगा। ध्यान रखना ये चीज, एक एक चीज, एस्टर का कार्बोक्सिलेट सॉल्ट होगा। उसको जब भी वाटर में डिजोल्व करेंगे, इलेक्ट्रोड से जोड़ देंगे और इलेक्ट्रोड को बैटरी से जोड़ेंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइसिस होगा। इलेक्ट्रोलाइसिस से आपको पता है एनोड और कैथोड की ओर आयन माइग्रेट करेंगे। तो यहां देखना, तो यहां के पॉजिटिव है और ओ क्या है, नेगेटिव। वाटर है एच पॉजिटिव और OH क्या है, नेगेटिव। तो आप ध्यान से सुनना, ये नेगेटिव है, OH नेगेटिव, के पॉजिटिव है, H positive है। इसका मतलब दो नेगेटिव आयन और दो ही कौन से, पॉजिटिव आयन। नेगेटिव आयन है वो आपको पता है एनोड की ओर माइग्रेट करेंगे, उनमें से वह नेगेटिव आयन पहले डिस्चार्ज होगा जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल कम होगा। तो इन दोनों में जो ये कार्बोक्सिलेट सॉल्ट है वह, या कह दूं कार्बोक्सिलेट आयन है, वह एनोड की ओर माइग्रेट करेगा और डिपॉजिट हो जाएगा। एनोड पर आपको पता है ऑक्सीडेशन होता है। ऑक्सीडेशन का मतलब अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। तो यहाँ कितने मोल हैं, दो। एक अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करे तो दो कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देंगे, दो। हो गया, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए। अब यहां रेडिकल बना। देखो एक चीज, ये चीज ध्यान रखो, इंटरमीडिएट के रूप में क्या बना है, रेडिकल। ये रेडिकल यहां से इस तरह माइग्रेट करे और ये इलेक्ट्रॉन इधर आ जाए तो ये एक CO2 gas बन जाए। ये रही CO2। इस CH2 पर क्या बन जाए, रेडिकल।
सी एच टू पर रेडिकल। पहले वाली सी बात, इसके दो मोल को, रेडिकल के दो मोल को आपस में मिला दूं तो ये C H two C H two ने बॉन्ड बना लिया और एस्टर बना, कौन सा, एथिल सक्सीनेट, और उसका हाइड्रोलाइसिस कर दिया तो सक्सीनिक एसिड हो गया। इसका मतलब क्या था कि दो नेगेटिव में से वह नेगेटिव पहले एनोड पर डिस्चार्ज या डिपॉजिट होगा जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल कम होगा। एनोड पर ऑक्सीडेशन होगा, वह अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो नेगेटिव से न्यूट्रल और रेडिकल, ये रेडिकल यहां से माइग्रेट होगा और CO2 gas है वो एलिमिनेट हो जाएगी। तो कितने मोल CO2 eliminate, एक मोल से एक, तो दो मोल से दो, एक और दो। CH2 radical और CH2 radical आपस में हैं, क्योंकि रेडिकल है स्पीसीज वो हाईली रिएक्टिव होती है, वो फास्टली क्या होती है, डाइमराइज होने की कोशिश करती है, जिससे कि यह न्यूट्रल हो गया, हाइड्रोलाइसिस हुआ, सक्सिनिक एसिड बन गया। अब है cathode, positive K positive H positive, इनमें डिस्चार्ज पोटेंशियल प्रोटॉन का कम होता है। इसका मतलब कैथोड की ओर कौन माइग्रेट करेगा, प्रोटॉन आयन। प्रोटॉन आयन कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन तो दो प्रोटॉन, दो इलेक्ट्रॉन कौन सी गैस, हाइड्रोजन। इसका मतलब कैथोड पर तो कौन सी गैस, हाइड्रोजन। एनोड पर कौन सी गैस, CO2। याद रखें ये चीज। अब है इसका मतलब OH आयन रह गया और यहां क्या रहा, पोटेशियम आयन, तो दोनों मिलके क्या बना लिया, KOH। इस वीडियो में आपको कहीं कोई समस्या हो आप मुझे फिर पूछ सकते हैं। थैंक्स।